प्रस्णा वाले तीन से अब आगे के प्रस्णों को हल करते हैं तो अगला प्रस्णा है किसी समानतर सेड़ी के पीवे, क्यूवे, आरवे पदों का योगफल क्रमसा A, B, C है तो सी दिखीजे की A अपान P कुस्टक के अंदर Q-R प्लस B अपान Q कुस्टक के अंदर R-P तथा प्लस C अपान R कुस्टक के अंदर P-Q बराबर 0 हमें सीद करके लाना है, तो यहाँ पे हमारे पास ना तो A का मान दिया है और ना ही हमारे पास यहाँ पे D का मान दिया है, तो हम क्या करेंगे, दोनों मान को मानेंगे, यहाँ पे मान लेते हैं, तो माना प्रथम पद, A तथा सारवंदर D है, और यहाँ पे पीवे पत का मान क्या दिया हुआ है, तो पीवे पदों का योगफल बराबर A, इसी तरह से QA के लिख लेते हैं, QA पदों का योगफल यहाँ पे B और आरवे का है, C है, अब हम हल करेंगे पीवे पदों के योगफल के लिए, तो यहाँ पे हल कर देते हैं, यहाँ पे लिखेंगे हम लोग पीवे पदों का योगफल बराबर, जहाँ पे N होगा, वहाँ पे क्या लिखेंगे, P लिखेंगे, तो P अपान 2 हो जाएगा, फिर यह 2, A हो जाएगा, प्लस N की इस्थान पे फिर क्या लिखेंगे, P लिखेंगे, P माइनस 1, और यह रहा D, P way पदो का योगफल तो P way पदो का योगफल कमान कितना है A है तो हम यहाँ पे इनके इस्थान पे A को रख देते हैं तो यहाँ गया A यहाँ पे बचा क्या यहाँ पे साइड पे है P बटा 2 स्वारी यह 2 है थोड़ा सागे बढ़ा लेते हैं P अपान 2 नीचे में किसके नीचे में A अपान एक के नीचे में तो यह हो जायागा इस तरह से तीरिया गुड़ा होगा देखो ऐसा होता है गुड़ा तो हमें सिर्फ इसको बस लाना है यहाँ पे तो A अपान P बराबर यहाँ पे बचाए बटे 2 2A प्लस यहाँ पे बचाए गए प्लस यहाँ पे होगा इसके साथ बढ़ा होगा तो P-1 D बटा 2 हो जाए यहाँ पे दोनों से A कड़ गया तो बचा क्या यहाँ पे बचा है A बटा P बराबर A प्लस P-1 और यह हो गया D बटे 2 हो गया तो इतना बच गया अब हमें क्या करना है इसके बाद यहाँ पे देखो प्रस्ण में हमें देखना है जो हमें सीद करना है उसमें तो सीद करनेंगे वहाँ पे A अपान P के साथ किसका गुड़ा होगा है Q-R का तो हम गुड़ा कर देते हैं इनके दोनों पक्षों में तो यहाँ पे लिखो दोनों पक्षों पर दोनों पक्षों में लिखो Q-R का गुड़ा करने पर करने पर तो गुड़ा करेंगे तो यह हो जाएगा A upon P गुड़ा कर दिये किसका Q-R का और यहाँ भी वाइसी करेंगे तो बड़ा कोश्टक में लिखे लिए तो A plus P-1 D बटे 2 और यह हो गया इसके साथ गुड़ा करेंगे तो Q-R हो जाएगा तो यहाँ पर हो गया A upon P Q-R यह जो Q-R है इसके अंदर गुड़ा कर देंगे तो यह हो गया A Q-R plus P-1 Q-R हो जाएगा और यह हो गया D बटे 2 हो जाएगा फिर A upon P Q-R बराबर A Q-R और इन दोनों को गुड़ा कर देंगे तो यह हो जाएगा P-Q गुड़ा होके क्या हो जाएगा P-Q हो जाएगा मैनस Q हो जाएगा उसके बाद इसका गुड़ा इसके साथ करेंगे तो यह हो जाएगा मैनस P-R हो जाएगा फिर मैनस में इसके आँगा प्लस और यहाँ पर R हो जाएगा तो यहाँ पे लिखेंगे qa पदो का योगफल बराबर जहाँ पे a न होगा यहाँ पे अब क्या रखेंगे q रखेंगे हम लोग तो q बटे 2, 2a प्लस q-1 और यह रहा d qa पदो का योगफल कितना है p है तो यहाँ पे हम b रख देते हैं यहाँ पे q बटे 2, 2a प्लस q-1 और यह हो गया d यह जो q है वो तीरे अगड़ा हो के आ जाएगा नीचे की ओर यहाँ पे b है यहाँ पे कुछ नहीं मतलब क्या है इसक जाएगा b बटे q हो जाएगा और यहाँ पे बचा क्या 1 बटा 2 और यह हो गया 2a प्लस q-1 और यह रहा दी एक बटे 2 का हम अंदर गुडा कर देंगे तो यह हो जाएगा 2a बटा 2 प्लस q-1 ड बटा 2 हो जाएगा यहाँ पे इन दोनों से कड़ गया तो यहाँ पे बचा b बटा Q बराबद A+, Q-1, D बटा 2 अब फिर से हमें कहा पर देखना है, प्रास्न में देखना है तो प्रास्न में देखो B बटे जो Q है उसके साथ किसका गुड़ा हुआ है R-P का गुड़ा हुआ है इसी तास इसमें भी गुड़ा करेंगे A प्लस Q माइनस 1 D बटे 2 R माइनस P का हम यहाँ पे गुड़ा कर दीए इसके साथ थोड़ा सागे बढ़ा लेते हैं अब हम क्या करेंगे अब हम जो यह R माइनस P है इसका अंदर गुड़ा कर देंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा यहाँ पे बचेगा B बटा Q बचेगा और R माइनस P बचेगा इसका जब अंदर गुड़ा करेंगे तो यह हो जाएगा A गुड़ीत R माइनस P का गुड़ा होगया प्लस इसके साथ भी वैसे गुड़ा होगा तो यहाँ पर होगा q-1 और r-p और यहाँ पर पीछे में d बटा 2 है तो यह हो गया b बटा q r-p बराबर a r-p इन दोनों का गुड़ा कर देंगे तो इन दोनों का गुड़ा करेंगे तो यह हो जाएगा कुल्टक में लिख ले थें इसको यह हो गया r q हो जाएगा r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r-r बराबर R बटा 2 2A प्लस R माइनस 1 और यह रहा D तो R बटा 2 का योग फल कमान कितना है C है उसके बाद R बटा 2 2A प्लस R माइनस 1 D यह जो R है इसको तीरिया गुड़क करके कहार पे ला लेंगे यहां पर आजागे नीचे में तो यह हो गया C बटा R बराबर यहां पर बचा एग बटा 2 2A प्लस R माइनस 1 और यह हो गया D इसे एक बटे 2 का अंदर गुड़ा कर देते हैं तो यह हो जाएगा 2A बटा 2 प्लस R माइनस 1 D बटा 2 हो गया यहां पर क्या था C बटे R था देखो यहाँ पे दोनों कड़ी है तो बचा क्या यहाँ से यहाँ पे बचा है A प्लस R-1 D बटा 2 बचा अब हम क्या करेंगे फिर से हम प्रस्णों को देखेंगे जिसमें हमें सीध करना है जो चीज मान हमें सीध करना है उसी मान को देखो तो यहाँ पे लिखा हुआ है C upon R के साथ किसका गुड़ा हुआ है P minus Q का तो हम क्या करेंगे यहाँ भी P minus Q का गुड़ा कर देंगे तो दोनों पक्षों में C minus R का गुड़ा करने पर तो यह हो गया C upon R और C नहीं स्वारी क्या है P minus Q है तो यह हो गया P minus Q का गुड़ा करेंगे तो P minus Q का गुड़ा कर देते हैं तो यह हो जागा A plus R minus 1 D बटे 2 P minus Q का गुड़ा करेंगे अंदर तो यहाँ पे अंदर में भी गुड़ा करेंगे तो यह हो जागा A P minus Q plus R minus 1 P minus Q और यह हो गया D बटे 2 तो यहाँ पर आ गया A P minus Q इन दोनों को गुड़ा कर देंगे तो यहाँ पर प्राप्ट हो जाएगा R P और यह minus P हो जाएगा फिर यह minus और यह minus minus ही होगा यहाँ पो गया R Q हो जाएगा और minus मैं इस क्या होगा प्लस हो गया और यहाँ पर आ गया Q और यह हो गया D बटा 2 यहाँ तब हो गया अब इसको हम क्या करेंगे इसको हम एक अगला समीकरन माल लेते हैं इसको हम समीकरन 3 नाम दे दिए तो यहाँ पर हमारे पास पहला समीकरन दूसरा समीकरण, तीसरा समीकरण, तीनों समीकरण आगे, क्या करेंगे अब, तीनों समीकरणों को जोड़ेंगे, तो जोड़ दो, तो यहाँ पर लिखना आपको, समीकरण, एक, दो, और, तीन को जोड़ने पर, पर, तीनों को जोड़ रहें, तो लेप्ट हैंड साइड जो हुआ है Q-R का गुड़ा हुआ है प्लस समीकरण 2 में left hand side में क्या था left hand side में देख लेते हैं यहां से तो यहां पे देखो समीकरण 2 में यह वाला मान है B upon Q-R-P है तो इसको लिखो B upon Q-R-P इसी तरह से समीकरण 3 से देख लेते हैं समीकरण 3 में है C upon R-P-Q है बराबर अब right hand side को right hand side के साथ जोड़ेंगे तो right hand side का मान क्या है right hand side का मान है A plus sorry A Q-R plus और यहां पे है PQ-Q-P-R plus R और इन सब का बटे क्या था दी बटे 2 था फिर प्लस करेंगे दूसरे समीकरण के right hand side को तो दूसरे समीकरण के right hand side क्या है यहां पे देख लेते हैं तो देखो यह वाला जो पूरा मान है इसको हम उसके साथ प्लस कर देंगे तो लिखो यहां पे plus पे A R-P plus कोश्का के अंदर लिखना है RQ-R minus PQ और जो बच्रा उसको side पे लिख लेते हैं यहां पे P और D बटा 2 हो जाया रहे यहां पे देखो बहुत ज्यादा इसलिए क्या है यह थोड़ा दिक्कत हो रहा है ठीक है आगे है यहां पे फिर इसके साथ क्या करेंगे प्लस करेंगे A और अंती मान को प्लस कर देते हैं इसमें दीसरा समीकरन तो दीसरा समीकरन देख लो यहां पे दिखाई दे रहा होगा आपको यह वाला मान तो इसको प्लस करेंगे यह आ गया A P-Q फिर इसके साथ तो और प्लस हुआ है तो यह है R P R P-P-R P-Q और यह हो गया D बटे 2 यह बहुत थी कुश्चेन है देखो बहुत ज़्यादा मुझे हल करना पड़ दा है ऐसे प्रसना बहुत कम चांस है कि एकजाम में आते हैं लेकिन आएगा तो यह 6 नंबर के ही प्रसने में आएगा उसके अलावा और किसे में नहीं आगा ठीक है तो चलो आगे अब इसको हल कर लेते हैं तो यहाँ पे हमारे पास Left Hand Side आ चुका है ठीक है Left Hand Side को हमें जो सीथ करना था वो यहाँ पे सीथ हो चुका है सिर्फ हमें क्या करना है Right Hand Side को काट फिट करके Zero हमें लाना है Zero आएगा तो हमारा Right Hand Side भी सीथ हो जाएगा तो चलो हुआ है उसको पहले देख लेते हैं तो एक अुझा कहाँ पर एकट रहा ऑल्पन एक अगुड़ा क्यों माइनस र के साथ एक माइनस बीक ताथ्वी के साथ है तो हम यहांपे देखो तीनों में एक गुड़ा है तो A को अब लिखता हूँ तो यह A और जो बज गया उसको क्या करेंगी कोस्टक के अंदर लिखेंगे तो A यहां से उबज तीनों में निकल गया अब जो जो मान है बचा है उसको हम यहां पर कोस्टक पर लिखते जाते हैं यह होगा Q-R यहां पर प्लस लगा है R-P फिर प्लस P-Q जो जो कट रहे यही से काट जेते हैं तो देखो Q और यहां पर Q दोनों क्या है प्लस मैं कट गयं है यहां पर R- मी प्लस में कट गयं यहां पर P plus minus में कड़ गया सभी मान कड़ गया तो कितना होगा A गुड़ी 0 हो जाएगा इसको आगे मैं लिखूंगा अभी इसको कटा बलतो अब यहाँ पे आगे फिर हल करेंगे यहाँ पे देखो जिसके साथ D बटर 2 जुड़ा हुआ उसको अब ले लेते हैं D बटर 2 किसके साथ गुड़ा है तो यह वाला पूरा मान इसके साथ गुड़ा है फिर इस वाले मान के साथ यह गुड़ा है फिर इस वाले मान के साथ इसमें गुड़ा है तो यहाँ पर D बटे 2 जो है उबनिश्ट निकल गई यहाँ पर जो बच्चा है उसको दूसरे कोष्टक में लेए है P Q माइनस Q माइनस PR प्लस R फिर प्लस यहाँ पर क्या है यहाँ पर है R Q है यहाँ से लिख लेते हैं अब थोड़ा सा और है उसको भी P माइनस R माइनस P Q और प्लस P है फिर यह वाला देख लेते हैं यहाँ पर प्लस R P माइनस P माइनस R P प्लस Q अब यहाँ पर देखेंगे जो जो कट है उसको भी कटा देते हैं तो देखो P Q कहाँ पर है और कहीं पर है क्या यहां पर देखो यह प्लस में है यह माइनस में कड़ी है फिर इसके बाद क्या है माइनस Q है तो अब देखो माइनस Q है तो कहीं पर Q लिखा हुआ है क्या तो यहां पर देखो Q लिखा है तो यह माइनस में प्लस यह भी कड़ी है फिर माइनस PR देखो तो माइनस यहां पर PR है कहां पे लिखा हुआ है देखो P R यहां पे है तो यह कड़ गया और यह कड़ गया दोनों कड़ गया फिर R देखो यह प्लस में यह माइनस में यह भी कड़ गया यहां पे देखते हैं R Q कहां पे है देखो R Q यहां पे प्लस में R Q यहां पे माइनस में दोनों कड़ गया यहा तो अगर इन सभी को अगर मैं गुड़ा कर दूँ इन दोनों को तो ये क्या प्राप्त होगा 0 और इसके साथ ये भी प्राप्त होगा तो 0 प्राप्त होगा 0 धन 0 कितना होगा ? 0 प्राप्त होगा तो हमारा left hand side कितना है है left hand side यहां पे मैं अब लिक लेता हूँ left hand side है a upon p q minus r यह हो गया b upon q r minus p plus c upon r p minus q बराबर 0 यही क्या करना था में? सीध करना था तो सीध हुआ ठीक यहां तक आपको समझ में आ गया तो इस तरह से प्रस्नगर मांग चो 13 है वो complete हो गया यह बहुत ही cutting दिखाई दे रहा आपको लेकिन देखो हल करने पे यह बहुत ही आसानी से हल हो गया ठीक तो यह समझ में आया आगे बढ़ते हैं अगले प्रस्नगर मांग चूदा है तीन समांतर सेडियों के इन पदों का योगफल क्रमसा S1, S2, S3 है यदि प्रतेख सेड़ी का प्रस्नगर पद एक और सार्वंतर जो है क्रमसा 1, 2, 3 हो तो सीद कीजिए कि S1 प्लस S2 बराबर 2S2 होगा ठीक है तो हमें क्या करना है सीद करकि यह मान लाना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यहाँ पर हम यहाँ पर प्रथम पद को लिख ले दें प्रथम पद का जो मान है वो एक है प्रथम पद का जो मान एक है वो सभी के लिए S1, S2, S3, तीनों के लिए लेकिन सार्वंतर तीनों में अलग-अलग रहेगा S1 के लिए सार्वंतर रहेगा 1 S2 के लिए सारवंतर रहेगा 2 और S3 के लिए सारवंतर रहेगा 3 तो देखो, तीनों के लिए अलग-अलग सारवंतर यहाँ पे जो लिखा S1 का यह मान नहीं है ठीक है, यह क्या है? सारवंतर का मान है S2 का सारवंतर हमें 2 रखना है S3 कमान सारवांतर हमें 3 रखना है अब हम इसको हल करते हैं तो सूत्र में लिख दे सूत्र में मान रखना है तो सूत्र है हमारा S N N बटा 2 2A प्लस N माइनस 1 और ये रहा D अब हम इसको S1 के लिए जब हल करेंगे तो यहाँ पे लिख लो S1 बराबर यहाँ पे N कमान हमारे पास नहीं तो हम क्या करेंगे N कमान यहाँ पे निकालेंगे तो N को जैसा है वैसा रहे न तो N बटे 2 2 A कमान कितना है 1 है तो 1 रख दो प्लस N कमान जैसा है वैसा ही रखो क्योंकि S कमान हमारे पास नहीं है और पहले में S1 के निकार रहे हैं तो सारवांतर कितना रखेंगे एक रखेंगे तो यह हो गया S1 बराबर N बटा दो दो गुड़ी ते दो ही होगा प्लस एक कंदर गुड़ा करेंगे तेही मान प्राप्त होगा तो यह आ गया इतना यहाँ पे 2 और एक खटा दो कितना प्राप्त होगा एक प्लस N प्राप्त हो गया और यहाँ पे क्या है N बटा 2 है और यह S1 तो S1 बराबर यह जो N बटा 2 है इसकंदर गुड़ा कर देंगे तो यह हो जाएगा N बटा 2 प्लस N का वर्ग हो जाएगा दोनों के साथ लिख लो क्योंकि दोनों के साथ यह गुड़ा होगा तो यह आगया N प्लस N वर्ग अपान 2 हो जाएगा ठीक यहाँ तक आगए इसको एक समीकर नाम दे देते हैं अब हम S2 के लिए निकालते हैं तो S2 बराबर N बटा 2 2 गुड़ीत 1 प्लस N माइनस 1 और यहाँ पर अब क्या करेंगा S2 के लिए सारवंतर कितना रखेंगे 2 रखेंगे तो यहाँ पर हमने सारवंतर को 2 रख दिया यह आगया N बटा 2 यह हो गया 2 प्लस इस 2 का अंदर गुड़ा कर दो तो 2 N माइनस 2 हो जाएगा यहाँ पर 2 दो नो कड़ गया प्लस माइनस के कराण तो यहाँ पर बचा क्या N बटा 2 बचा और गुड़ीत 2 N बचा तो यहाँ पर 2 दो यहाँ भी कड़ गया तो यहाँ पर आगया N का वर्ग तो S2 का मान निकल गया n का वर्ग इसको दूसरा समी का नाम दे देते हैं फिर s3 के लिए निकालो तो s3 के लिए निकालते हैं तो n बटा 2 2 गुड़ी तेक प्लस n माइनस 1 और d का मान इस बार क्या रखेंगे s3 के लिए 3 रखेंगे तो यह हमने 3 रख दिया फिर यहाँ पे लिखो n बटा 2 यह होगया 2 एकम 2 प्लस इस 3 का अंदर गुड़ा कर देते हैं 3n माइनस 3 हो गया तो यहाँ पे आया n बटा 2 इसको घटा देते हैं तो यहाँ पे पहले लिख लिख लेते हैं 3n और घटाएंगे कितना आगा माइनस 1 आजाएगा अब यह जो n बटे 2 है इसका अंदर गुड़ा कर देंगे तो यह हो जाएगा 3n का वर्ग हो जाएगा और माइनस n हो जाएगा और बटा कितना है 2 आएगा तो यहाँ तक आगे इसको हम तीसरा समीकन दे देते हैं तो यह हो गया S3 हमरे यह सीद करना है S1 प्लस S3 के बराबर 2 S2 होना चाहिए तो हम क्या करेंगे यहां पर मानो को रग देते हैं तो S1 का मान कितना है, S1 का मान है N plus N का वर्ग बटा 2 और S3 का मान कितना है, 3 N का वर्ग मैनस N बटा 2 और यहाँ पे 2, S2 का मान कितना है, S2 का मान है N का वर्ग देखते हैं दोनों मान बराबर आ रहा है कि नहीं है left hand side के बराबर right hand side होना चाहिए तभी क्या होगा यह सीध होगा तो यहाँ पे 2N का वर्ग है यहाँ भी हमारे पास क्या आना चाहिए 2N का वर्ग आएगा तो दोनों मान बराबर सीध हो जाएगा प्लस 3N का वर्ग मैनस 1 यह 1N दोनों कड़ गया और यहाँ पे बचा क्या 2N का वर्ग है इन दोनों को जोड़ दोती होगा 4N का वर्ग बटा 2 बराबर 2N का वर्ग है यहाँ पे 2 एकम 2 दूनी कड़ गया तो यहाँ पे आ गया 2 एकम 2 दूनी दो बार कटा है तो दो एन का वर्ग बराबर दो एन का वर्ग तो देखो left hand side बराबर है right hand side के यही हमी क्या करना से सीथ करना था और यह रहा सीथ हुआ ठीक यह समझ में आगे आपको इसके बाद जो पंदरवा परस्न है उसको आप लोग बना के देखना जैसे मैंने चोदवा परस्न को बनाया है वैसे ही बंदरवा परस्न बनेगा और इसे बनाने के बाद आप लोग मुझे इसको दिखाने आप लोगों को और दिखाना कहाँ पे आपको इसको मेरे टेलिगराम जो आड़ी है इस वीडियो के नीचे में डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक ल चिखाना है पंदरवा तीस तरह से पंदरवा भी आप लोगों का मेरे इस आप से कंप्लीट होगा अगर आप लोगों से नहीं बनेगा फिर आप लोग मुझे कमेंट कर देना मैं इसको आप लोगों को बना के दिखा दूँगा ठीक है फिर आगे प्रस्न देखेंगे 16 नि करिए